Good morning to all of you and welcome to your channel GK facts current में। गाइस आज डेट है ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर, कर लेना इसको, ठीक है। क्या आज आज डेट है ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर और जानेंगे ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर से डेली मॉर्निंग एट ओ क्लॉक की जो वोकेब है उसको। ये वोकेब आप सभी के ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और साथ ही अगर आप इंग्लिश स्पीकिंग सीख रहे हो या फिर अगर कहीं पर कोर्स कर रहे हो तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कोई बुक रीडिंग करते हैं तो वहाँ पर भी आपको जो है क्या वोकेब की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है पढ़ते वक्त कि कौन से वर्ड का मीनिंग क्या है। और इसका जो पीडीएफ का लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और जो न्यू स्टूडेंट्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। साथ ही आप सभी लोग जो है फेसबुक और जो है इंस्टाग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम साथ ही क्या टेलीग्राम पर जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम, टेलीग्राम पर फॉलो करने का एक बेनिफिट है कि आपको डेली मॉर्निंग में 25 क्वेश्चंस मिलेंगे। कितने मिलेंगे? डेली मॉर्निंग में आपको 25 क्वेश्चन जो कि जीएस के होते हैं वो मिलेंगे। देखिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, जो 25 क्वेश्चन है वो आपके जीएस के लिए बहुत बहुत ही मतलब इनफ है। कोई बुक प्रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं अपनी जीएस के लिए, जो भी वन डे एग्ज़ाम है उसके लिए। या फिर आप वन डे एग्ज़ाम दे रहे हो या हो सकता है कि आप किसी भी मतलब कि UPSC का प्रीलिम्स दे रहे हो, तो उसमें भी वो बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। क्योंकि उस UPSC में भी देखिए वन वर्ड वाली जो आते हैं स्टेटमेंट, वो वन वर्ड वाले ऑप्शंस और साथ ही जो है स्टेटमेंट वाले आते हैं वो, उन दोनों को कवर मैं इसमें आपको कराता हूँ जो 25 क्वेश्चंस में आपको प्रोवाइड कराता हूँ। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आज की हमारी फर्स्ट वोकेब से। हमारी जो फर्स्ट वोकेब है वो क्या है देख लीजिए। हमारी जो फर्स्ट वोकेब है इंग्लोरियस। देखिए बोलना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंग्लोरियस पार्ट्स ऑफ स्पीच इसका एडजेक्टिव है, मीनिंग है लज्जाजनक। एक ऐसी स्थिति जिसमें लोगों को किसी से कहना पड़े कि शर्म करो शर्म, कि तुमने यहाँ पर बवाल मचा रखा, यहाँ पर तुम जो है अशांति फैला रहे हो। क्या कर रहे हैं वहाँ पे? अशांति और जो हेट स्पीच दी जा रही है, हेट स्पीच दी जा रही है। सो हम कुछ डिफरेंट इमेज देखते हैं, हमारा डिफरेंट हमने समझाया आपको। देखिए क्या है यहाँ पर, देखिए पीस, और यहाँ पर ये लोगों के साथ देखिए किस तरीके से मतलब व्यवहार कर रहे हैं। सो ये कह रहे हैं कि शर्म करो, मतलब कि तुम अशांति, मतलब कि कहते हैं ना जो पीस है, काम है, उसको ध्वस्त कर रहे हो, डिस्ट्रॉय कर रहे हो, नष्ट कर रहे हो। मीनिंग है इग्नोमीनियस डिसग्रेसफुल। इग्नोमीनियस डिसग्रेसफुल कहने का मतलब यह है कि निंदनीय और शर्मनाक स्थिति।
ठीक है, यहाँ पर लज्जाजनक की बात करें तो इसको थोड़ा मतलब अगर कनेक्ट करें तो बेइज्जत वाली बात हो गई। सिन एंटोनिम्स क्या, जो हमारा डे एंटोनिम्स का, और एंटोनिम्स मतलब कि इसका अपोजिट, किसका, इंग्लोरियस का अपोजिट एंटोनिम्स। रिस्पेक्टफुल आदर करना, एंड कॉम्प्लिक का मतलब क्या होता है, आज्ञा का पालन करना। ठीक है बच्चा, आज्ञा का पालन करना इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लेना, इसको जरूर कर लेना, कॉम्प्लिक को और इंग्लोरियस को, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जो यूज़ किया गया है इंग्लो इंग्लोरियस, उसको किस तरीके से किया गया ये मैटर रखता है कि he would not have accepted such an inglorious outcome. उन्होंने जो मतलब कि जो अपमानजनक परिणाम है उनको स्वीकार नहीं किया। क्या नहीं किया, he would not have accepted such an inglorious outcome, उन्होंने अपमानजनक परिणाम को स्वीकार नहीं किया। सो ये हमारा एग्जाम्पल हो गया बच्चा, जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और मैं आपको एक एडवाइस दे रहा हूँ कि अगर सच में कुछ करना है तो भाई एग्जाम्पल बनाना चालू कर दो। एग्जाम्पल बनाने का एक बेनिफिट होगा कि जितने भी वर्डों को यूज़ किया जाएगा उनका आपको मीनिंग पता होगा। साथ ही इसका जितना भी हो सके उतना रिवाइज करें, क्योंकि वोकेब जो है, जो वोकेब हवा की तरह होती है, बहुत तेज तेज चलती है, समझ में नहीं आती। और जो है क्या, और इसको जितने बार पढ़ो उतना ही कम है। इसको पढ़ो, रिवाइज करो, दिमाग में यूज़ करो, sentence front of mirror and front of your brother and sister and colleagues. ठीक है, सो नेक्स्ट है स्क्रंच। पार्ट्स ऑफ स्पीच इसका वर्ब है और मीनिंग है चूनट डालना। क्या है मीनिंग? चूनट डालना। कहने का मतलब यह है कि सिकोड़ देना किसी चीज़ को, या कपड़ा हो या फिर कागज़ हो। To to crumple and squeeze to make more compact, अधिक मतलब कि गठन, गांठना, अधिक गांठना। ठीक है, किस लिए? इसलिए कि ताकि वो जो टू मेक मोर मतलब कि अधिक कॉम्पैक्ट बनाने के लिए जो है इसको क्या करना है, निचोड़ना या फिर सिकोड़ना है। सो इमेज में आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या, ये कागज़। तो बहुत से मतलब कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी इस तरीके की बहुत ज़्यादा हरकत होती है इन क्लासरूम में। ठीक है, बात करें अगर हम एंटोनिम्स की जो हमें डिस्कस करना है डेली करते हुए आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चा, इसको शेयर जरूर कर देना। शेयर करना तीन चीज़ें डेली ही करनी है, ये दिमाग में एक जगह नोट डाउन कर लेना कि जैसे जीएफसी की मतलब GK FACTS Current की हमने इसका नाम जीएफसी शॉर्ट फॉर्म रख दिया, केएफसी का केएफसी है और हमने अपना जीएफसी रख दिया। तो जैसे ही जीएफसी मतलब कि GK FACTS Current पर आप कोई सी भी क्लास देखते हैं सो उस पर लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, ये तीन काम करने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और साथ ही टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना बच्चा, अगर आप चाहते हैं कि रियल में जीएस आप में स्ट्रांग हो जाए।
एंटोनिम्स है कि एक्सपेंड, एक्सपेंड मतलब कि विस्तार करना, एक्सपेंड का मतलब क्या होता है? विस्तार करना। एंड नेक्स्ट इज ईज, क्या है? ईज, ठीक है, कहने का मतलब ये आराम भी कह सकते हैं या फिर बढ़ाना कह सकते हैं, ईज। बात करें अगर एग्जाम्पल की, the sand on the floor is crunched under our feet. Sand S A N D, इसको बालू भी कहते हैं और इसको रेत भी कहते हैं। जो रेत है वो फर्श पर हमारे पैरों तले, पैरों के नीचे आ गया, पैरों तले दब गया। कोई डिफिकल्ट नहीं है, देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी का मीनिंग याद करते हुए चलिए, हर एक वर्ड इंपॉर्टेंट है इंग्लिश में, ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि पूरी किताब पढ़ने के बाद ही दस नंबर का सिर्फ और सिर्फ आता है उसके अंदर, इसलिए कह रहा हूँ। नेक्स्ट इज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ये न्यू वर्ड है आज का, ल्यूकवार्म। पार्ट्स ऑफ स्पीच इसका एडजेक्टिव है और मीनिंग है गुनगुना। गुनगुना पानी सुबह सुबह पीना चाहिए सभी को थोड़ा, क्योंकि पेट साफ रहते हैं और कीटाणु वगैरह जो वो सब मर जाते हैं। और याद रखना हेल्दी होते हैं, बहुत ज़्यादा शरीर स्वस्थ रहता है, हेल्दी रहता है। नॉट वेरी एंथुसियास्टिक, ज़्यादा अधिक उत्साह नहीं। एंटोनिम्स है वार्म मतलब गर्म, हीटेड तप्त, सूर्य की रोशनी तप्त। Wash your face with lukewarm water. अभी ल्यूकवार्म वाटर देखिए, कोल्ड वाटर है, hot water and lukewarm water. So कहते हैं कि मतलब कि गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लो। देखिए बहुत से बच्चे फेस का मतलब पूरा चेहरा होता है और माउथ का मतलब सिर्फ और सिर्फ मुंह होता है, इसमें कंफ्यूज बहुत रहते हैं, तो इसको कंफ्यूजिंग को दूर हो गई है। फेस पूरा होता है और माउथ छोटा सा होता है, आपका मतलब होंठ की तरफ वाला हिस्सा को जो है पूरा रहता है उसको माउथ कहते हैं। ठीक है बच्चा, नेक्स्ट है हमारा क्या है देखते हैं, स्कैरी। पार्ट्स ऑफ स्पीच इसका वर्ब है और मीनिंग है इसका क्या है, वेग युक्त गमन। भाई सर के ऊपर से जाने वाला वर्ड है वेग युक्त गमन, कोई नहीं इसको समझेंगे हम अपने अपने सबसे बेहतर सेंटेंस से। To run with quick light steps to scamper, रोशनी की तरह तेज भागना छल करने के लिए। आपने देखा होगा जब या तो शेर या टाइगर या फिर बाघ, हिरण या फिर मतलब खरगोश या कुछ और जानवर जिसको वो मतलब कि ढा आ, क्या दाव मार दे अपना, उसके उस उस जानवर को इतनी तेज भागना पड़ता है कि छल करना ही पड़ता है उसके साथ, वरना तो वो उसका खाना बन जाएगा, भोजन। एंटोनिम्स इसका है देखिए स्ट्रॉल, चहल कदमी। क्या है? चहल कदमी है इसका एंटोनिम्स बच्चा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड क्रॉल है घुटनों के बल चलना। क्रॉल क्या है? घुटनों के बल चलना।
Example, the rats scurry around searching for scraps of food in the rubbish. The rats scurry around searching for scraps of food in the sir in the rubbish. So कहने का मतलब जो चूहे हैं वो इधर उधर भागते हैं, किस लिए भागते हैं? बिकॉज सर्चिंग फॉर फूड्स, अपने खाने के लिए, भोजन के जो है कहाँ पे ढूंढते हैं? रबिश, कूड़े के कचरे में। क्लियर हुआ? अगर आपका कोई भी डाउट हो ना बच्चा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, क्यों आधा अधूरा ज्ञान सबसे ज़्यादा हानिकारक होता है। Next, fraught, parts of speech इसका एडजेक्टिव है, मीनिंग है भरा हुआ। अब यहाँ पे जो है नोटों से भरा हुआ नहीं है, जो नोटों की गड्डी यहाँ पे है अ लोड अ बर्डन, कुछ भार या फिर क्या है, कुछ भार या फिर बोझ। तो यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं कि चारों ओर से हर चीज़ भरा हुआ है। क्या मतलब कि इनके ऊपर बर्डन किस चीज़ का, काम का बर्डन है। बहुत अच्छी बात है, हर किसी के बस की बात नहीं अधिक काम करना। एंटोनिम्स है डिवॉइड, मतलब कि रहित, खाली रहित, बोलते हैं ना एम्प्टी, एम्प्टी का मतलब है खाली। एग्जाम्पल हमारा, finally there is the fraught issue of fighting inflation. अंत में मुद्रास्फीति से लड़ने का मुद्दा है। अंत में क्या बचा? मुद्रास्फीति से लड़ने का जो है मुद्दा बचता है। ठीक है, सो क्लियर हुआ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब आपके लिए बच्चों। अब हमारी आज की जो क्लास थी वो यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ कि इन्फॉर्मेटिव रहेगी क्लास। क्या रहेगी? इन्फॉर्मेटिव रहेगी। साथ ही कुछ आपने न्यू सीखा होगा, न्यू सीखा है तो इसको जो है सबसे पहले शेयर कर दें, लाइक कर दें और क्या करना आपको सब्सक्राइब कर देना है। ठीक है, सभी को करिए ताकि और बच्चे भी देखें, आप अकेला देखें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए और आज के लिए शाम को तैयार रहना सात बजे, और कल सैटरडे उसके लिए दो क्लासेज ही आती हैं। Till then take care, all the best, have a nice day, thank you for watching this video all of you.